अब देखते हैं कि अकल से आदमी क्या से क्या कर रहा है और अकल से जो कुछ हो रहा है वो तो घर सब किसी को मालम है लेकिन जमा करें आर हमें नाजिया पले भारत पर जो जिस देश में मेरा जनम हुआ और किया रहम उपर वाले ने जो जाई उपी में भुज दिया और हमें नाजिया अपने भारत पर जिस देश में मेरा जनम हुआ और किया रहम उपर वाले ने जो जाई उपी में भेज दिया क्यों इसलिए इस उपी में हर काम जुवाल से होता है हर काम जुवाल से होता है तुम सुनो भ्यान दे नर नारी आब जुवाल से लोग पोत माने और जुवाल से बन के अभिकारी अब राजी नीत में भुशने घर जुवाल से करते धो टाला बीजल पैट्रोल पदाम बढ़ेगा उग निकल किसान को दे वाला सरविस भी जुवाल से मिलती है अब देश जोने लाग खन देबे के लोए तो ले मौकरी नाए जिन सरविस भी जुवाल से मिलती है और जिसकी जुवाल होई भारी साथी होने में कमी भाई मिलती है जुवाल से घरवार यहां तक हुआ कि जुवाल से घरवारी एजाई नहीं दोस्तों बच्चे भी जुवाल से होन लगे यह बड़ी चीज भारत की है बच्चे भी जुवाल से होन लगे यह बड़ी चीज है भारत की नारिया जुवाल ने भूने रही अब जिन पानाई है पापी की कि यानी यहां तक जुवार चली एक अल्टरा साउंड की जुवार चली चेकिंग की और जब जब जुवार चली चेकिन की तब से भारी कमी परी और सो दोसों का लालच देखर डागतर से मेती जुवार लड़ी और पे जो हैं बेटे बेटा की जुवार अज भूमे नहीं बेटा की जुवार में भूम रही गेटियों का धर्व गिराती हैं अप करके जुवार जुवार चली नर्नारी शुखू भाते हैं एक करके जुवार जुवार चली नर्नारी शुखू भाते हैं नई पैदल चलना होता है भर भर पहुंचाए जाते हैं जब से जुगार चली हमारे उपी में हर काम बेना जुगार के नहीं होता अब आप सोचेंगे वो कैसे जुगार से भरबारी मिलती है जुगार से रखवारी मिलती है जगाड से ये पर ख़यर छोड़ू मेरा मतलब है कि बिरना जगाड के कोई काम नहीं होता एक दन ऐसा हुआ एक की साधी नहीं और साधी तो हो कैसे कीके लड़कुँ की संख्या बैशė भी कम है लड़कों की संख्या जादा है और जब इनकी साथी कैसे उनाएं भाई तो एक आदमी ने उनके मम्मा से कही जो कहीं उनके संग में बैठे लए याते और बोलें असने करने के जुगाड लगा उनकी साथी हो जाए तो मम्मा जो भते भगवाने के दिया से उंचो सुनते थे जाए उनके सोची गेना को साथ लासर भासन भवें बैजुगाड नई कस वाए के लाए उनके जिंताने की जुगाड रहें जब इनके जुगाड है अब जो महां जे हते बेज सोचन लगे इना की जुगार है जाक मतलब अव्याओ बने हम भरतार मेरे मामा की जुगार बड़ी है कैसे हम भरतार बे जुवाड का सभाय के लाये ते उन्ने सोची ये लासन भई है ताके माई जुवाड पूछ रहे लेकिन बे जुवाड में जाके हते काओ तरीका सब्याओ हो जाए जब उन्ने पूठी काओ भूले हाँ जुवाड है अब देज सोचन लगे बने हमा हूँ भरतार ते ले तम्मा की जुवाड वही है ते बने सोचन लगे आरे घर घर में परसाद मतेगो जब जुवाड लगे मामा की और लगे जुवाड सादी की आसा पूरी होई अमा की आई है विष्टेजार मेरे मम्मा की जुवाड वड़ी है ननसार ते लोटिक घरे भजी आए अपई माता जी को पूरी बात बताई तो नहीं मालम हम बात करके आए मम्मा की जुवाड बहुत बड़ी है अम्मा सोचन लगी मम्मा की जब जुवाड है तो तो सादी हो यह यह अब अम्मा भूली नाए समावे और घरा की जब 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 और निवता देदे अपने घर में रिष्टेदार बुला दे के आए भती जी हमारी मेरे भाईरों की जब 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 यहां तक हुआ अब अम्मा भूली नाए समावे सोचन लगी के हमावी भती भी श्यानी है होई सकते के भती जी कोई ब्याव भांजे की संग करें तो घरे रिष्टेदार बुलवाए बात ही अंतक पहुँची गई जब रिष्टेदार आएगे सब कुछ होईगा तो बड़ी मुश्किन से मम्मा ने सोची अब चलो बड़ी बेश्टी की बात है चलो भांजे की हमने जबाल का चौर बताई हो जू याने कुछी जबाल सोचेगो बात में अब सर्म की सोधा तब मामा ने साथी की जबाल लगाई और लेशन के बदले बेटी की जबाल में विदा कराई मगन सब ही नर लगार देखो मोगी जबार बरी आए सर्म की सौधा जब जचोची ममाने के सब लोग इकटे होई के आए हैं चलो अब जो कछ हैसो है यह चलो लड़की कि साधी कर दे हम साधी करी हो साधी करें एक बात मजवार में लासन के बदले बिटिया की बिदा भाई और बिदा होए के बाद जब रस्ता में जगार जाए रही है अब जगार जाए लड़ी साइकिल से और लेगे बगड़ी सिपाही जगार को साइकिल से अक्सिडेंट हो गया पुलिस बाले लोग पकड़के लेगे दरोगा जी बोले काओ बोले में धो अर बोला या जुर भला जुगार से और छोड़ो मेरी पिछाई के मानो ठानेदार मेरे मम्मा की जुबान पड़ी है जब जबाब दो ठानेदार तुमें नहीं मालूम जुबान से एक्सिजेंट हुआ है थानेदार बोले इसका मतलब नजाने कब को तु एक्सिजिंट कर वे के लिए भूमिरों बोले सोना हमाई मम्मा की बहुत बड़ी दुवाड है अब थानेदार सोचल लगे हो सकत कर मुख्य मंत्री से दुवाड लो तो तो शोड़ी भी पड़िया भी छोड़ दे जा भाईया तुझे समर ते समर जाएगा अब गाउं के लोग इकटे भाई जैके भाईया ते जुवाड लग जई लगवान की दया से रहे हमाई दरिकादी जुवाड लगा अरे कहें गाउं के जुवाड लगी गई अब अब मेरी जुवाड लगए और अपने गाउं महला में तुझ सब को काम करेए तो वो बोले पहली है पीसा हजार मेरे ममा की जुवाड बड़ी है पीसा हजार मेरे ममा की जुवाड बड़ी है जब आब दो जब गाउं के लोगने भई आते ही तो जुवाड लग गई अब ने का हमाई जुवाड लगा और ब्या की तो इसी भगवान की देया से कमी चल रही है लड़कों की संख्या जादा ये लड़कियों की काम है रे ऐसो भोव इनने की दीसाजार लीग कम ना इनिक चोन नी कचो कचो पेता वदेशी ठगे लए उनने जो कस लेवे आते हैं से और लेवे के बाद में जब व्याव काव को भव ना ये तो दीबांजी पकड़ के लेगे और जबाब दिया क्यों रे गाओं के लोगों को ठगड़ा है बोले सो ना जबाड लगाई बोले कैसी जबाड बोले अरे केंदी बांजी किस जबाड में में साले कमाई बोले मेरे मामा जी ने अबे नई जबाड कसाई के जामे पहिया चारे मेरे मामा जी जबाड बड़ी है के जामे पहिया चारे कि नरोगाजी ने पूछा कि कौन सी जुगाड से तुमें पैसा प्यदा करें जब आप तो सोथ हो जुगाड है जुगाड तो हमाएं मम्मा की है जमें तीन-चार पहिया लगे हैं और हम तो बाई जुगाड पे चलते हैं तो दोस्तों यह जुगाड हिंदुस्तान की जो है तो बहुत आगे चलते हैं यह सब हैं अकल का खेले को अधी पूछन लगों काओ बहुजाई किनकी जुगाड में आई नहीं बरसे ही बाने की जुगाड में आई तो मेरा मतलब है कि बातें कभी-कभी ऐसी ही हो जाती है जो हिंदुस्तान के लोग आगे चल करके कहां तक पहुँच गए हैं कि जुगाड और वो जुगाड है जिसकी जुगाड के बना कोई काम नहीं होता अब देखते हैं इससे आगे